से आ रही है। Sachin Pilot को कांग्रेस का प्रस्ताव मिला। पायलट को तीन मंत्री पद का प्रस्ताव दिया गया है। न्यूज़ 18 के अरुण सिंह की यह खबर है। बड़ी खबर आपको बता दें, निगम और बोर्ड में भी प्रतिनिधित्व देने की बात Sachin Pilot के लिए की गई। Sachin Pilot को लेकर यह बड़ी खबर आ रही है। पायलट को कांग्रेस में कांग्रेस का यह प्रस्ताव मिला है। जिस तरीके से बार बार Sachin Pilot ये कह रहे थे कि Sachin Pilot की तरफ से ऐसी जानकारी दी जा रही थी कि कुछ कदम जरूर उठाना चाहिए, आला कमान को उनकी बात जरूर सुननी चाहिए, लेकिन अब उसके तहत पायलट को कांग्रेस का ऑफर मिला है। कांग्रेस का यह प्रस्ताव है कि तीन जो है तीन पद मिल सकते हैं। और साथ ही साथ आपको बता दें, इसी के साथ ये प्रस्ताव बड़ा ऑफर एक तरीके से कांग्रेस के कांग्रेस की तरफ से Sachin Pilot को, जहां पर तीन मंत्री पद का ये प्रस्ताव Sachin Pilot के सामने रखा गया। अरुण हमारे साथ जुड़ चुके हैं और जानकारी के साथ। अरुण।
देखिए, Sachin Pilot काफी दिनों से ये बात कह रहे थे कि उनकी बात सुनी नहीं जा रही है, सुलह कमेटी कोई फैसला नहीं ले रही है, आला कमान मुलाकात नहीं कर रहा है। लेकिन अब कांग्रेस पार्टी के सूत्रों ने स्पष्ट कर दिया है कि Sachin Pilot को फाइनल ऑफर दे दिया गया है। तीन से ज्यादा मंत्री पद किसी भी कीमत पर उनको नहीं दिया जा सकता। उसके पीछे तर्क ये दिया गया है कि नौ जगह खाली है मंत्रिमंडल में, जिनमें छह बहुजन समाज पार्टी के जो विधायक आए हैं सरकार बचाने के लिए उनको भी समायोजित करना है। बारह के आसपास निर्दलीय विधायक हैं, उनको भी मंत्रिमंडल में जगह देनी है। और कांग्रेस पार्टी ये जोर देकर के ये बात कह रही है क्योंकि ये इन दोनों ने मिलकर के सरकार बचाने की पूरी कोशिश की थी। Sachin Pilot ने सरकार को तोड़ने के लिए, सरकार गिराने की कोशिश की थी, इसलिए तीन मंत्री पद से ज्यादा उनको मंत्री पद देना ठीक ठीक नहीं होगा और नहीं Ashok Gehlot को नाराज करना ठीक होगा। तो ये बात साफ कर दी गई। दूसरी बात, पहले उनको सिर्फ किसी राज्य का इंचार्ज बनाने का ऑफर दिया गया था केंद्र में ला करके, एआईसीसी में लाकर। अब ये भी कहा गया है कि अगर वो चाहेंगे तो उनको महासचिव बना दिया जाएगा, साथ ही साथ किसी एक बड़े राज्य का प्रभार भी दे दिया जाएगा। ये बेस्ट है जो कांग्रेस पार्टी ऑफर कर सकती है Sachin Pilot को, ये कांग्रेस की तरफ से साफ कर दिया गया है। तीन मंत्री पद, महासचिव बना करके किसी राज्य का प्रभारी बना देना और साथ ही साथ निगम और बोर्डों में भी उचित प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। उसमें कोई संख्या निर्धारित नहीं कर सकते क्योंकि वो मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार होता है, मुख्यमंत्री उस पर फैसला लेंगे। बड़ी बात यह है कि Sachin Pilot की नाराजगी दूर करना चाहता है आला कमान, वो चाहता है कि पार्टी में बने रहें, लेकिन Ashok Gehlot को नाराज भी नहीं करना चाहता और दोनों के बीच संतुलन बनाने का एक फार्मूला तैयार किया गया है। जाहिर सी बात है गेंद अब Sachin Pilot के पाले में, वो क्या जवाब देते हैं और उसी पर निर्भर करेगा कि Sachin Pilot का अगला रुख क्या होगा और आला कमान उनसे कब मुलाकात करेगा। सूत्रों का यह कहना था कि आला कमान Sachin Pilot से मुलाकात तब करेगा जब किसी ऑफर को लेकर के स्पष्ट हो जाए, पारदर्शी तरीके से ये पता चल जाए कि Sachin Pilot सकारात्मक हैं इस ऑफर को लेकर के, उसके बाद ही आला कमान से उनकी मुलाकात हो।